अलो फ्रेंड्स माय साइब रोकुसुनी इलतावार कंसल्टेंट एंट एंट एंड राइनोप्लास्टी सर्जन दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे डिक्रीज हेरिंग सुनाई कम देता है क्या किया जाए दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए कि बैल आइकोन को प्रेस करना है यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जिससे आने वाले अनेक उप्योगी वीडियो जी एंट से रिलेटेड आ क्या इसका मैनेजमेंट है दोस्तों हम जानेंगे इस वीडियो में सो पहले हम बात करते हैं कि क्या कारण है जो हमारे को सुनाई कम देता है दोस्तों सबसे पहले हमें समझना होगा कि हमारे को सुनाई कैसे देता है हमारा जो बगवान ने जो हमारा इयर जो बनाया है सुना बहुत टिम्पेनिंग मंब्रेन चल्टा हले उस यह अंदर के सिस्टम को सप्रायड करके लहता है दोस्टो मताहिए अवाज गाती यह काना के बते हैं क्या तर अब जाता है पहला हमारा जो कान का जो बाहर का जो कान है उसमें हो सकता है वैक्सो या कोई फोरेन बोडी भी हो सकती है उसके बाद में अगर आगे चलते हैं दूसरा कारण हमारा जो कान का पर्दा है उस कान के पर्दे के अंदर जो है मिस्टेक हो सकती है तो यह जो सुनाई कम देता है इ यो हमारी साउंड का जो कंडेक्शन हो रहा है उसको कंडेक्टिव वीरिंग लोस पूढ़ते हैं दोस्तों दूसरा जो है हमारा जो सिस्टम है जो आवाज को ब्रेन तक लेके जाता है दोस्तों एक नर्व है जिसके अंदर मिलियन स्फाइबर्स होते हैं और वह फाइबर्स उस आवाज को ब्रेन तक लेके जाते हैं। बहुत समय तक पर दोस्तों को हमारी नर्व वह जाती है। और उसके करण हमारी आवाज जो है वो उपर तक नहीं जाती है तो दोस्तो ये कंड़क्टिव हेरे लोग्स और दूसरा हेरिंग लोग्स है नर्व का वीकनेस जिसको सेंसो नियूरिंग हेरिंग लोग्स भी बोलते हैं ये दो basically main group होते हैं कारण होते हैं जिसके कारण हमारे को सुनाई कम देता है दोस्तो सुनाई कम देना है इसका management क्या है अगर हम बात करते हैं तो अगर patient को conductive hearing loss है अगर उसके ear में wax है उसको wax clean किया जाता है उसके ear के drum में कान के परदे के अंदर hole है चेद है तो उसको कहा है दोस्तो दुर्बीन की सायता से उसका कान का परदे का प्रत्यारोपन किया जाता है जिसको टिंपेनप्लास्टी बोलते हैं दोस्तो अगर कान के मवाद के कारण पस डिस्चार्ज के कारण जो है वह आपकी हमारी येर की बॉंड डेमेज हो गई तो उसको ओस्यक्लोप्लास्टी और मेस्टोइडक्टोमी सरजरी के मात्यम से उसका रिपेर और रिकंस्ट्रक्शन किया जाता है तो हमें हीरिंग में गैन होता है दोस्तो दूसरा जो पहलू है अगर आपको हमारा कान का परदा बिल्कुल ठीक है हमारे कान के अंदर वैक्स भी नहीं है और हमारी जो नर्व है अगर वो वीक है दोस्तो उसमें सरजरी का कहीं कोई रोल नहीं होता उसमें ओपरेशन का रो बिल्कुल सुनाई कम दे रहा था और बिल्कुल सुनाई कम देने लग गया तो मेडिकेशन के माध्यम से जो है उसको ठीक के या जाता है और लंबे समय तक अगर सुनाई कम दे रहा है नर्व वेकनेस है और दोश्तों इसमें hearing aid लगा जाता है जिसको सुनाई की machine बोलते हैं वो machine लगाई जाती है कुछ medication दिया जाता है जिससे कान के अंदर blood flow बढ़ाने का system बढ़ता है so दोस्तों यह जो system है यह कासे हमें पता लगे कि मेरे को conducting hearing loss नर्व का weakness है जब patient हमारे पास आता है उसका e-audiometry एक टेस्स कराया जाता है उस टेस्ट के माध्यम से में यह डिसाइड कर लिया जाता है कि इसमें सर्जरी का रोल है एक नहीं है इसमें आप्रेशन होगा या दवा इसमें लगीगी सो दोस्तों I think this information is useful for you regarding the decreased hearing and its management if you have any query regarding the decreased hearing you can put my comment box definitely I will reply and thank you